पुलिस प्रसाशन हमारे बीच में उपस्तित एक ऐसा समू है जिसका काप अपराधों को रोकना और अपराधी को सजा दिलाना होता है लेकिन जब वहा ही अपराध करने लगे तो हम क्या ही अप्पेच्छा कर सकते हैं नमस्कार मेरा नाम है विनोद बाबू आपके आनको देखना शुरू कर चुके है नाजस्थान के अजमेर में इस्तित व्यावर जिले के DSP का महिला कांस्टेबल के साथ एक असली वीडियो आजकल काफी वाइरल हो रहा है DSP का नाम हिरालाल सेनी है DSP महिला कांस्टेबल के साथ स्विमिंग पूल में दिखे जिस समय तोनों याजस्ली वीडियो बना रहे थे महिला कांस्टेबल का चाह साल का बच्चा वहीं मौजूद था वीडियो बनाकर जब महिला कांस्टेबल ने वाडशत इस्टेटस लगाया जिसको देखने के बाद महिला कांस्टेबल का पत जब थाने में जाकर रिपोर्ट लिखवाने गया तो वहां उसकी FIR नहीं दर्ज की गई बताया गया तीएसपी का मामला है हम एक्षन नहीं ले सक दे यहां से निराज होकर उसने SOG के पास जब सिकायत दर्ज कराई तो SOG ने एक्षन लेते हुए दीएसपी को तुरंत किरबतार किया और दो एसपी और दो धनाधिकारियों को लिलबित करतिया गया छोटे बच्चे के सामने असलीलता करने पर बाल आयोग ने भी एक्षन लिया है आपको बता दें किरबतारी के बाद दीएसपी ने अपनी सफाई में बताया कि यहां वीडियो मुझे बदनाम करने के लिए इडिट किया गया है वहां इस महिला को जानते तक नहीं लेकिन आपको बता दें महिला कांस्टेबर उनके साथ ही काम करती थी पता जारा है час रहा है लिएकुन की अभी चारच चल रही है अगर कोई नई अपडेट आपकी है हमें मिलती है तो हम आपके साथ जरूर साजा करेंगे तब तक के लिए देखते रहें ग्यानकोस और ऐसी वाइरल खबरों को देखने के लिए हमारे ग्यानकोस को भी सब्सक्राइब करें या वीडियो फेस्बुक पेज पर देखे रहें तो लाइक क साथ फालू करें वाइरल करते हम आपको हर तरह की खबरें देते रहते हैं देखते रहें क्यानकोस धन्यवाद